हरियाणा चुनाव के नतीजों के बाद इंडिया गठबंधन में हलचल तेज हो गई है और संजय राउत ने आज कांग्रेस को सीधे तौर पर कहा है कि यदि हरियाणा वाली गलती दोहराने की कोशिश ना करें और अपना रुख महाराष्ट्र में स्पष्ट करें। हमारे साथ बात करने के लिए शहनवाज साहब, शहनवाज जी, कांग्रेस को सीधे तौर पर शिवसेना यूबीटी ग्रुप ने आंख दिखाई है कि हरियाणा वाली गलती महाराष्ट्र में ना दोहराएं।
देखिए, वो तो कल ही शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट की नेता प्रियंका चतुर्वेदी ने धमका दिया था, आज संजय राउत ने धमका दिया। हरियाणा की जनता ने ऐसा धमकाया है कांग्रेस को कि अब उनके सहयोगी भी उनको धमका रहे हैं, कांग्रेस के नेता उनको धमका रहे हैं। पूरा माहौल एकदम जलेबी की तरह मुड़ गया है। अब जलेबी बनेगी कांग्रेस की और जलेबी बनाएंगे उनके सहयोगी। अब पता लगेगा कि कांग्रेस पार्टी जो 2024 के चुनाव में जीतने वाली पार्टी को भी हारती हुई बता रही थी और एलओपी बनने पर ऐसा व्यवहार कर रही थी जैसे सत्ता मिल गई हो। अब कांग्रेस को असली जो हैसियत है वो हरियाणा के जनता ने बता दिया है कि आपकी हैसियत क्या है। बहुत उनको लग रहा था कि सरकार बना लेंगे, अपने एलाइज को नहीं पूछा, अपने सहयोगी को आंख दिखाया। अब जनता ने इनको आंख दिखा दिया है। अब आज से जितने सहयोगी हैं, चाहे वो अखिलेश यादव हों या उद्धव ठाकरे हों, सब इनको आंख दिखाने वाले हैं।
क्या इस चुनाव का असर महाराष्ट्र और झारखंड के चुनाव में भी पड़ेगा?
असर, असर पड़ गया। महाराष्ट्र में और झारखंड में कमल खिलेगा, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है। आएगी बीजेपी, छाएगी बीजेपी, जीतेगी बीजेपी, सरकार बनाएगी बीजेपी। महाराष्ट्र और झारखंड में हमारी सरकार बनेगी, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है।
शाहनवाज भाई, लेकिन हरियाणा की जीत के साथ ही कांग्रेस ने evm को लेकर सवाल खड़े करना शुरू कर दिया है।
कांग्रेस की आदत है, जब हिमाचल में जीत जाती है, तेलंगाना में, कर्नाटक में, तो evm बहुत अच्छा होता है, बड़े-बड़े राज्य हैं तेलंगाना, कर्नाटक। और जब हरियाणा में हार जाती है तो बहाना जलेबी वाले को नहीं देकर वो चुनाव आयोग को निशाना साध रहे हैं। कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है उनके इस बयानों का। evm पर कांग्रेस की आदत बन गई है, जब जीत जाओ तो राहुल गांधी की जीत है और हार जाओ तो evm की हार है।
तो मतलब ये केवल पॉलिटिकल स्टंट है और
सिर्फ स्टंट है। कम से कम कांग्रेस संवैधानिक संस्थाओं पर सवाल न उठाए। आखिर कांग्रेस को 35 सीटें कैसे मिल गई? वहाँ evm अच्छा था, न ले उनके एमएलए कहें कि नहीं हम इस चुनाव को नहीं मानते। तो जब जो जीत जाएगा वो पूरी जुलूस निकालेगा, जिंदाबाद के नारे लगाएगा, और हार जाएगा तो कहेगा evm खराब था।
धन्यवाद साहब हमसे बात करने। शाहनवाज हुसैन साहब थे। हरियाणा चुनाव का असर महाराष्ट्र और झारखंड में भी पड़ेगा और इंडिया गठबंधन में खासकर कांग्रेस के लिए इनका कहना है कि वो जलेबी की तरह हो गई है। कैमरामैन मनोज त्रिपाठी के साथ Neeraj Pandey, ABP news, Delhi.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.